हेलो वेलकम बैक आज मैं आपको most important current affairs for MPPSC 2017 अपने इस वीडियो में cover करने वाला हूँ जो की January 2016 से December 2016 के बीच का है और ये बहुत ही important current affairs है आने वाले मद्धिपृतिस Public Service Commission के exam के लिए जो की 10 फर्वरी को conduct होने वाला है तो आप मेरा वीडियो स्टार्ट से end तक देखते रहें तो चलिए शुरू करते है पहला है कि मद्धिपृतिस government ने एम सिक्षा मित्र mobile app launch किया especially for the teachers ये जो है वो विशिये शुकूप से तीचरों को ध्यान में रखकर बनाया गया आप है और इसके जो महतुकूड points है वो ये है कि मद्धिपृतिस के जो teacher है वो बहुत ही सुगंता पूर्वक या असानी पूर्वक इससे अपनी salary slip generate कर सकते हैं scholarship के बारे में information ले सकते हैं या GPF statement को प्राप्त कर सकते हैं और ये जो है वो सितंबर 2015 में launch हुआ था ये जो app है वो मद्धिपृतिस गौर्मेंट ने सितंबर 2015 में इसे launch किया था next है आपका railway से संबंदित railway ने make in India प्रोग्राम के तहत अपना पहला लगजरी कोच जो की हबीब गंज railway station भोपाल में है से प्राप्त किया और मैं आपको इसकी कुछ highlights बताता हूं यह यह जो है वो design किया गया है भोपाल कोच rehabilitation workshop द्वारा जो की निशात पुरा में है ठीक है अगर हम इसका trial की बात करें तो जो इसका trial हुआ वो जो है वो भोपाल से गंजबा सौधा के बीच में हुआ आप देख रहे हैं कि मैं इसे indicate भी कर रहा हूं वो कहा हुआ भोपाल से गंजबा सौधा के बीच इसके इसके तरिक मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूं कि ये जो कोच है इनका पहले भी इससे पहले भी एक बार इस्तिमाल हुआ है यूज हुआ है और वो हुआ है जबलपूर हर्जरत निजामोदिन संपरक्रांती एक्सप्रेस में एक अधा मेरा जो है वह की देश का पहला वाटर ठॉरेज माल भी एक इंडिकेट भी कहला एक स्मिशन जो लें, व मद्य प्रदिश में चबाइब awake जिसका मकसद है यहाँ आप देख सकते हैं कि जो पहला वाटर टॉरिस में है वो मद्यप्रदेश में शुरू करने की बात की गई है और इसका जो एम है वो है एट्रेक्टिंग मोर टॉरिस्स तो दे स्टेट आधिक से अधिक टॉरिस्स को एट्रेक्ट करना नेक्स्ट है आपका मद्यप्रदेश टू इंपोस बैन ऑन पॉलिथेन फ्रॉम जनवरी 2017 मद्यप्रदेश के सीयम जो की सिवरास्तिक चौहांजी है उन्होंने जनवरी 2017 से अब देख सकते हैं जनवरी 2017 से एंटाय स्टेट में पॉलिथेन को प्रतबिंद या बैन करने का देश दिया है ठीक है और सबसे महत्वपूर बात यह है आप यहां देख सकते हैं मैं डिक्टेट भी कर रहा हूं कि सबसे महत्वपूर बात यह है कि यह जो घोष्णा मर्द्पृतिस की सीम ने की है यह इस्ट्रिकली जो है वो कुछ जगों पे बहुत ज्यादा इस्ट्रिकली यह लागू किया जाएगा जैसे टूरिस्ट डेस्टिनेशिंस और पवित्रिस्थानों यानि हॉली सिटी प्लेसिस पे मैं कुछ का नाम ले दूं जैस अमरकंटक, खजुराहू, पंचमड़ी, महेश्वर, ओकारेश्वर और ओरच्छा ठीक है नेक्स्ट है आपका कि मद्प्रदेश के चीफ मिनिस्टर को ली कॉन यून आप देख रहे हैं यहाँ पे ली कॉन यून एक्सचेंज फैलोशिप से सम्मानित किया गया और यह सम्मान उन्हें सिंगापुर में जन्वरी 13-2016 को प्रदान किया गया किस चीज के लिए उनके कंट्रिबिशन, उनका जो कंट्रिबिशन है डबलपमेंट एंट इंटरनेशनल हॉर्मोनी में तो नेक्स्ट है आपका जो है वो है डीबीटी इस्कीम फॉर केरोसीं फ्रॉंअप्रिल वन 2016 डीबीटी स्कीम, इन केरोसीं वन अप्रिल 2016 जो यूट स्टिट्स पे लागओ की गई ठीक है, आप यहां देख सकते हैं उनके ना ठीक है, मैं डीकेड भी कर रहा हूं, छत्ये तो यहां पर important key point यह है कि इन 8 states में मध्य प्रदेश भी एक ऐसा राजी है जिसने यह स्कीम को अपनाया है नेक्स्ट है आपका कि मध्य प्रदेश गवर्मेंट ने जो है memorandum of understanding sign किया है किसके साथ सिंगापूर के साथ ठीक है मैं फिर से repeat कर रहा हूं कि मध्य प्रदेश गवर्मेंट ने memorandum of understanding sign किया है सिंगापूर के साथ और वो जो memorandum of understanding है उनकी संख्या चार है जिसमें चार core sectors को यह चार sectors को target किया गया है मैं उनके नाम ले लूँ और indicate भी कर रहा हूं अर्बन प्लानिंग, skill development, clean energy and food processing अगेन मैं repeat कर रहा हूं अर्बन प्लानिंग, skill development, clean energy and food processing इसके अत्रिक्त MOU में 1000 MW का पवन उर्जा प्लान्ट जो की पश्यमी भाग में मद्यप्रदेश के पश्यमी भाग में setup करने की योजना बनाई गई है next है आपका, first mega food park मद्यप्रदेश के पन्वा गाओं में आप देख रहे हैं मैं indicate भी कर रहा हूं कि first mega food park मद्यप्रदेश के पन्वा गाओं में जो है उसका उदगाटन किया गया ठीक है और यह जो पन्वा गाओं है वो है खर्गाओं डिस्ट्रिक में मैं यहाँ पर देखें इंडिकेट भी कर रहा हूं यह जो है खर्गाओं डिस्ट्रिक में है ठीक है और यह जो उदगाटन हुआ हो 12 फरवरी 2016 को हुआ next है आपका रोयल स्टेट एंड हार्ट ऑप अंडिया कंपोज एस्पीवी फ़र स्मार्ट सिटीज SPV को मद्यप्रदेश के तीन सिटीज मैं यहाँ पर आपको इतना बड़ा जो मेटेरियल इसको डिक्टेट नहीं करें मैं इसको शॉर्ट में आपको बता रहा हूं इसकी समड़ी बता रहा हूं कि SPV जो है Special Purpose वहकल मद्यप्रदेश के तीन सिटीज मैं इंडिकेट भी कर रहा हूं आप यहाँ देख भी रहे हैं कि यह जो है मद्यप्रदेश के तीन सिटीज जबलपुर इंदौर और भोपाल में सेट अप करने की बात की गई है लगाने की बात की गई है और प्रतेख SPV के लिए 12 मेंबर्स होंगे यानि जबलपुर के लिए 12 इंदौर के लिए 12 और भोपाल के लिए 12 इसके अत्रिक्त यह SPV जो है वह राजिस्थान के जैपूर और उदैपूर में भी सेटप करने की बात की गई है नेक्स्ट है आपका एक बात और मैं SPV के बारे में बताना चाहूंगा कि SPV का जो यूज है आप यहां देख रहे हैं मैं इंडिकेट भी कर रहा हूं SPV का जो यूज है वो smart city mission में किया जाता है ठीके और क्यों किया जाता है क्योंकि समय से effective समय से इसका प्रियोग इसलिए किया जाता है क्योंकि हम समय से effective तरीके से किसी plan को implement कर पाएं और इसमें जो है 50-50 की equality by state and the respective urban local bodies जिस भी local bodies पर यह apply होगी वो उसके खर्च को बहन करेगा और state government उसके खर्च को बहन करेगी और यह जो भागीदारी होगी वो 50-50 की होगी नेक्स्ट है आपका मद्यप्रदेश का जो कटनी है वो इंदिया का longest railway bridge बन गया है ठीके और इसकी लंबाई जो है वो 14 किलोमेटर है मैं यह आप इंडिगेट भी कर रहा हूं आप देख सकते हैं मैंने हाइलाइट किया है इसकी जो लंबाई है वो 14 किलोमेटर है नेक्स्ट है आपका कि 42वा खजुराओं डान्स फेस्टिबल जो है वो खजुराओं में सुरू हुआ जो की छतरपूर डिस्टिक मद्यप्रदेश में है यह जो उत्सव है खजुराओं मंदिर के फ्रेमवर्क के उपलक्ष में इसे हम सेलिब्रेट करते हैं और जिसको की चंदेल सासको द्वारा 950 से आप देख सकते हैं चंदेल सासको द्वारा 950 से 1050 AD के बीच में बनाया गया था नेक्स्ट है आपका मद्यप्रदेश बजट 2016 सत्रह आप यहां पे देख सकते हैं बाकी आप यह पढ़ सकते हैं कि यह जो बजट है वो विद्ट जो है फाइनस मिनिस्टर जो है फाइनस मिनिस्टर स्वरी फाइनस मिनिस्टर जेंद मलेया के द्वारा प्रपोस्ट किया गया और इस बजट का जो एस्टिमेटेड अमाउंट था वो 1.58 लाक करोंड था तो आप यह चोटे बोटे आकड़े आप कहीं से भी देख सकते हैं आप यहां से भी देख सकते हैं मैं इसकी मेजर्स की पॉइंट मेजर्स स्कीम को आपके साथ डिसक्स करने वाला हूं डिसक्स करने जो कि एक्जम के पॉइंट अफ यू से इंपोर्टेंट है तो पहला स्कीम है इंटरकास मैरिज प्रमोशन स्कीम यह जो स्कीम है इस स्कीम के तहत जो सरकार है ठीक है सरकार है वो आपको पच्छास जार रुपे से बढ़कर अब दो लाक रुपे तक की इंसेनेटिव देगी ठीक है एंड इस स्कीम का जो एम है मकसद है वो एलमिनेशन ओफ अनटचबिल्टी है ठीक है अनटचबिल्टी को इलमिनेट करना है छुआ छूथ को पेदभाव को इलमिनेट करना है next plan है आपका e-sakti campaign आप यहां दे सकते हैं e-sakti campaign इस campaign का जो मकसद है वो 3 लाख जो ग्रामिड औरतें हैं उनको internet की एक basic शिक्षा provide करना है एक basic समझ उनके अंदर double up करता है next है आपका budget the budget also proposed an increase in vat on plastic product इस budget में जो plastic project है उनके उपर जो है वैट की वैट को increase कर दिया गया है next है आपका उशा किरन केंद्र ये योजना इस योजना का इस योजना की सुर्वात मद्धिप्रति सरकार द्वारा या इस योजना की घोशना जो वित्रमंत्री जैंत मलेया हैं उनके द्वारा सिर्फ और सिर्फ legal and economic help provide करने के लिए की गई है जो domestic violence के जो भी victims हैं next है लाडली लक्षमी योजना इसके लिए government ने 930 करोंड रूपे अलॉट किये और इसके अंतरगत वह 21 लाग गल्कियों को cover करने का उनका लक्ष है इस के तरिक में आपको बता दूँ कि ये जो योजना है 2007 में start की गई थी और इसके अंतरगत एक जन्वरी 2006 से जन्मित वह सभी लड़कियां इसके अंतरगत आते हैं जो बच्चियां है एक जन्वरी 2006 से जन्मी जो बच्चियां है वह इस स्कीम के अंतरगत आती हैं नेक्स्ट है आपका कि मद्यप्रदेश राजिका पहला इंडो तिम्बटिन बॉर्डर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर जो है वह सुरू करने वाला राजिका वह राज बन गया है ठीक है मद्यप्रदेश राज हो जो है वो इंडो तिम बॉर्डर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर खोलने वाला राज बन गया है जो कि बतियागर दमों में है ठीक है आप देख सकते हैं पर बतियागर दमों है और इस जो ट्रेनिंग सेंटर का उद्देश है वो यह है कि यहाँ पर नए रिकूर्ट जो कॉंस्टेबल है उनको ट् अभी परकार के छोटे बड़े हथियार चलाना साथ ही पांच किलोमेटर तक की छमता वाले टैंकों को चलाने की ट्रेनिंग उसके साथ सार्ट स्टेट गंज इसके इलावा यह जो ट्रेनिंग सेंटर यह अल्रेडी ऑपरेशनल में है कहां इलावाद में नेक्स्ट है आपका मद्यप्रदेश जो है वो मद्यप्रदेश जो है वो नेशनल अगरिकल्चर मार्केट प्लेटफॉर्म जॉइन करने वाला ठीक है उसने जॉइन करने की बात की है हाली में जो है मद्धिप्रदेश ने यह अनॉंस किया है कि वो नेशनल अगरीकल्चर मार्केट में सामिल होगा ठीक है और इंपोर्टिंट बात ये है कि स्टेट गॉर्मेंट में सिर्फ एक कमोडिटी को आप यहां देख सकते हैं कि प्रारंब्य में वो सिर्फ एक कमोडिटी को जिसका नाम है चना ठीक है वो एक्ष्ण में के प्लेटफॉर्म पर वो शो करेगा या इंसर्ट करेगा ठीक है नेक्स्ट आपका इंडिया इंडो वी वी इंग्ड फानेशिंग एग्रिमेंट एंपी गवर्मेंट ने वर्ण बैंक से एक क्रेडिट करार किया है आप यादें वर्ण बैंक से जो कि आपको पता है इसका हैडवार्टर वर्सिंटन डिसी में तो MP Government of India और MP Government ने जो मिलकर एक credit करार किया है जिसकी worth है 300 million dollar ठीक है और ये जो करार है वो MP Higher Education Quality Improvement Project के लिए किया गया है आप देख सकते हैं मैं indicate कर रहा हूँ ये जो करार है 300 million dollar का ये MP Higher Education Quality Improvement Project के लिए किया गया है नेक्स्ट है आपका Healthcare A.T.M पांच Healthcare A.T.M की सुर्वात चार राजियों में हुई ठीक है पांच Healthcare A.T.M की जो सुर्वात है वो पांच राजियों में हुई जो की हैं मद्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उरिसा और आंदर प्रदेश ठीक है पांच Healthcare A.T.M जो की चार स्टेटों में काम कर रहे हैं बात तो ही पांच की लेकिन वो अभी चार स्टेटों में ही अप्लाइड है जिनमें से पहला है मद्य प्रदेश, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा उरिसा और आंदर प्रदेश इंपोर्टेंट बात कि यह जो A.T.M है इस A.T.M को Multipurpose Public Health Worker और Auxiliary Nurse Midlife यह लोग ऑपरेट इनके द्वारे यह A.T.M हैंडल किये जाएंगे यह जस्ट लाइक का Call Center जहां पर आप किसी भी प्रॉब्लम के लिए Call करते हो और आपको वहां से सुजाओं मिल जाता है वो इसी तरीके से यह Healthcare A.T.M काम करते हैं नेक्स्ट है आपका इंडिया वर्ल्ड बैंक ने जो है वो एप्रूब किया है 35 मिलियन यूस डॉलर के क्रेडिट साग का ठीक है मद्यप्रदेश के लिए और यह जो है यह इसका जो एम है वो इंप्रूब करना है selective public services जो disadvantage groups हैं राजी में उनके लिए आप देख सकते हैं कि उनके लिए जो राजे में disadvantage हैं बिलॉंग कर रहे हैं उनकी public service को उनकी improve करना है access to selected public service next है आपका सिंगस्त कुम्भ मेला जो की उजयन में सुरू होने वाला है या जो उजयन में हो चुका है उजयन जो किछिप्रा नदी के किनारे है एक शहर है ठीक है वहाँ पर जो है यह मेला सिंबस कुम्भ मेला आयोजित होने वाला है इसके अत्रिक्त अनकुम्भ मेले जिनके बारे मैं आपको बताने जा रहा हूँ उससे पहले एक important बात कि जो कुम्ब मेला होता है वो 6 वर्स में एक बार लगता है और जो महा कुम्ब होता है वो 144 साल में एक बार 144 वर्सों में वो एक बार आता है इसके अत्रिक्त अन इस्थान जहां पर ये कुम्ब मेला लगते हैं वो है हरिद्वार हरितवार गंगा की गिनारे फिर प्रियाग गंगा और यमना के संगम पे फिर त्रियम्बक जो की नासिक में है गोदावरी की गिनारे और चोथा आपको पता है उजयन छप्रा नेक्स है आपका LED बल्ब उजाला योजन कजोद घाटन हुआ वो बोबाल में हुआ और ये जो है यूनियन पावर मिनिस्टर प्यूश गोय द्वारा किया गया ठीक है और इस स्कीन के तहट जो है 3 करोन LED बल्ब जो है वो बाटी गई और प्रती जो LED बल्ब का रेट था वो 85 रुपेद था और जो इनकी वाट थी 9 वाट की थी इस योजना को लॉंच करने का मध्य प्रते सरकार का सिर्फ और सिर्फ इतना उदेश है कि वो पावर कंजप्शन को अधिक से अधिक मातरा में कम कर सके क्योंकि आप देख सकते हैं कि in the end of year ठीक है यह जो इसका जो खर्चा आता है वो है रुपे डेर सो से रुपे एक सो असी यानि प्रती वस आप डेर सो से एक सो असी रुपे मातरी बिजली के लिए बिजली उब्भो के लिए आप पे करोगे next है कि white tiger safari का उदगाटन मुकुनपूर सत्ना में किया गया आप देख सकते हैं बस आप इतना याद रखें कि white tiger safari जो है वो मुकुनपूर के सत्ना में इसका उदगाटन किया गया और जो tiger का scientific name है वो panthera tigris next है आपका कि इंडिया की first woman biker वीनू पलीवल जो है वो उनकी मृत्यू हो गई मृत्यू हो चुकी है यह जो है इंडिया की top woman biker थी और जिनकी मृत्यू रोड एक्सिडेंट में हो गई next है आपका कि भेल भेल भारत heavy electrical limited ने 600 megawatt thermal power plant को मद्य प्रतिस में स्थापित करने की बात की है आप यहां देख सकते है कि मद्य प्रतिस में स्थापित करने की बात की है भेल ने 600 megawatt power plant की ठीक है और यह जो है अवंता ग्रुप जहाबवा power plant limited ठीक है इसके साथ जो है जो की है सियोनी दिस्ट्रिक में मद्य प्रतिस के यहां पर यह 600 megawatt की power plant की बात की गई है फिर नेक्स है कि एम्प्रतिस ने बेस्ट इंडियन डेस्टिनेशन फॉर वाइड लाइफ अवाड जीता है आप देख सकते हैं एम्प्रतिस ने जो है नेक्स है आपका टाटा ट्रस्ट MP government joins hands to work in healthcare टाटा ट्रस्ट और मद्य प्रतिस सरकार में एक साथ मिल कर healthcare के छेतर में जो है वो काम करने का नेड़ने लिया है और बेसिकली यह उन सेक्टर्स को target करेगी healthcare के जहां पर बहुत ही ज़्यादा problem है जैसे के nutrition, mental health और cancer नेक्स्ट है आपका गनीज बुक के बारे में है नेक्स अपडेट गनीज बुक औफ रिकॉर्ड ने रिकर्गनाईस किया है दे लार्जिस्ट कर्मा नीच डान्स सॉरी कर्मा नाच डान्स बाई 309 पिपलल एंपी जो सबसे बड़ा कर्मा नाच डान्स है जो कि 3049 लोगों द्वारा मद्यप्रदेश में परफॉर्म किया गया उसे गनीज बुक औफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने रिकर्गनाईस किया है इसमें जो पार्टिसिपिंट करने वाले लोग हैं उन्होंने 61 लाज्ट सर्किल बनाए और 50 पुपुल ठीक है और इन्होंने परफॉर्म किया ट्रडिश्टनल ट्राइबल डान्स नेक्स है आपका MP जो है वो बन गया है प्रथम स्टेट हापिनेस डिपार्टम बनाने वाला जो है यह प्रथम स्टेट बन गया है यह इस ने जो फिर शुरुवाद कियी है wearing और प्रंद की का करण का यह उसके अपने यह इसे अपलाई किया है और इसका जो Head है, Happiness Department के जो Head है, वो CM Čहान जी है नेक्स्ट आपका मध्य प्रदेश और पांड़ोचरी ने जॉइन किया उद्य स्कीम ये क्यों किया? क्योंकि आपको जैसे की पता है कि करेंट में जो पावर कॉर्पोरेशन्स हैं या जो बिजली कंपनिया है वो घाटे में चल रही है, एक साथ मिलकर अगर हम किसी प्रोजेक्ट पर काम करेंगे और एक साथ मिलकर अगर ये किसी स्कीम पर काम करेंगे तो ये बहुत ही benefit होगा एक दूसरे के लिए जैसे कि आप यहां देख सकते हैं उधर स्कीम that will save the state 17515 करोण इतने पैसे वो save करेंगे अगर वो एक दूसरे के साथ काम करते हैं नेक्स्ट है आपका की former MP governor मोहमद सफी कुरैसी की मृत्य होगी ये जो थे इनकी मृत्य जो है वर 27 ये ये ओल्ड थे 87 साल की उम्रिमेन की मृत्य होगी और इन्होंने deputy union minister of railway का भी पत सुसोबित किया है और लोकसभा जो इसलामाबाद parliamentary constituency है उससे लोकसभा में दो बार वो चुने गए हैं नेक्स्ट है आपका two day convention on tourism was flagged off in khajuraho मद्यप्रदेश जो tourism पे convention है वो दो दिन convention वो खajuraho में आयुजित किया गया मद्यप्रदेश के नेक्स्ट है आपका कि SDFC और Ergo यह दो प्राइवेट सेक्टर्स की जो है यह insurance companies है ठीक है इन्होंने crop insurance screen जो की आसाम MP और उत्राखंड में लागू किया ठीक है नेक्स्ट है आपका गुजरात के गवर्नर उपी कोली ने जो additional charge लिया जो की 26 वे गवर्नर है मद्यप्रदेश के 8 सितंबर 2016 को नेक्स्ट है आपका दो बार लोकसभा MP रहे मद्यप्रदेश के आसिक बेग की मृत्य हो गई आप बेख सकते हैं यहाँ पर ठीक है अगर आपको मेरी voice समझने में या किसी content को समझने में कोई problem हो रही है तो आप प्लीस comment line पे comment करें और यह video current affairs के point of view से काफी important है इसे आप start से end टेक जरूर देखें यह बहुत benefit होगा आपके लिए next है आपका इंडिया's first diamond mineral block auctioned in MP भारत का पहला diamond mineral block जो है उसकी निलामी मद्यप्रदेश में की गई और यह कहां की गई पन्ना district में है और इस diamond जो block है उसका नाम है हातुपुर diamond mineral block जो की पन्ना में है और इस जो block है जो यह block निलाम की गई है इसकी जो worth है वो लगबक 106 करण रूपे लगाई जा रही है ठीक है और इसे बंसल construction works द्वारा जो है बिड लगाया गया था और बिड में इसने बिड में से जीता नेक्स है आपका आदित्य बिर्ला ग्रुप आदित्य बिर्ला ग्रुप ने जो है वो 20,000 करों इन्विस्ट करने की बात की है MP में और यह वो यह इन्विस्ट करेगा रेटेल, टेलिकॉम और सिमेंट सेक्टर में नेक्स्ट आपका रूपा गांगली और गनेश ने यह सपत लिया राजे सभा MP के रूप में रूपा गांगली जो की पशिम बंगाल से बिलोंग करती है और गनेश जो की तमिल नाटू से हैं अब यह राजे सभा में मध्य प्रदेश का प्रतिनी जित करेंगे अब करेंगे नेक्स्ट आपका MP गर्मेंट ने जो है वह लालिमा अभियान वह लॉंच किया स्टेट को फ्री करने के लिए अनीमिया से अनीमिया से फ्री करने के लिए मद्यप्रदेश सरकार ने लालिमा अभियान जो है वो लॉंच किया नेक्स्ट है आपका प्रोफेसर राज बिसारिया जो है इनको जो है वो गवर्मेंट ने कालिदा सम्मान से इनको कालिदा सम्मान से ओनर किया है जिनका नाम है राज बिसारिया नेक्स्ट है आपका कि मद्यप्रदेश के जो मुख्य मंत्री है उन्होंने नर्मदा सेवा यात्रा जो कि हमर कंटग से इनक माई 2017 तक चलेगी और स्टार्ट 11 दिसंबर 2016 से स्टार्ट होगी और 11 माई 2017 तक यह चलेगी और इसका जो एम है वो है नर्मदा को नर्मदा रिवर जो की मद्य प्रदेश की सबसे बड़ी रिवर है उसको पॉलिशन फ्री बनाना इसके तरिक्त नर्मदा सेवा यात्रा जो है वो 1900 किलो मेंटर सोलर डेस्ट्रिक्ट को भी कवर करेगा नेक्स्ट है आपका NBWL National Board of Wildlife इसने जो है अप्रूबल दे दिया है केन और बेतवा इंटरलेंकिंग विविविस प्रोजेक्ट को जो की उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश को से चाई पेजल तथा एलिप्सिटी की सुभिधा प्रताम करेगी मध्य प्रदेश ने प्लान किया है 1100 climate smart cities बनाने के लिए इस cities को बना वह यह जो प्लान है वह अगले 6 years में complete करने की बात की गई है और इस प्लान का जो मक्सद है वह फार्मर को climate change की वज़े से जो risk उठाने पड़ते हैं और जो productivity उसकी productivity damage होती है उसको support करने के लिए यह plan को यह plan बनाया गया है नेक्स्ट है आपका कि मद्यप्रदेश जो है वो first crop insurance claim distribution program launch करने वाला राज बन गया है अब यहां देख सकते हैं कि मद्यप्रदेश जो है उसने उधाटन किया first crop insurance claim distribution program का अगला जो है नगर उदय अभियान जो है वो launch हुआ मद्यप्रदेश में ठीक है और यह जो launch हुआ वो है अटल बिहारी बाजपई प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर अटर्विहरी काजपई के जन्म दिवस पे और जो की है 25 दिसंबर 2016 sorry 25 दिसंबर क्योंकि यह तो change होता रहता है इसका जो aim है वो है to assist services being provided to citizen and bring them as the standard lab अच्छी अच्छी सर्विस अपने citizen अपने नागरिकों को provide करना और उनकी जीवन गुर्वत्ता को बढ़ाना इसका जो पहला phase है वो है दिसंबर 25 दिसंबर से 28 दूसरा phase दो है वो 3 जनवरी से 15 जनवरी और 3 जनवरी से 5 फरवरी है नेक्स्ट है आपका poet और former राजी सभा MP बेकवल उतकरशी उतसही जो है उनका निदन हो गया वो 88 वर्स के थे नेक्स्ट है आपका कि BJP leader of former मद्यप्रदेश चीफ मिनिस्टर सुंदरलाल पत्वा जनकी मृत 92 की पीज में हो गई नेक्स्ट है आपका co artist और national emblem दीनाना भार्गुवा जो है उनकी मृत्ति होगी इन दौर में यह जो थे इन्होंने painter नंदलाल बोश के ग्रुप में ठीक है आप देख सकते हैं नंदलाल बोश के ग्रुप में डिजाइनिंग डिजाइन किया था pages of the Indian constitution की pages को डिजाइन किया था और यह इनके जो जन्म हुआ था एक नॉबंबर 1927 मुलताई जो कि बैतुल ड्रस्टिक में मद्यप्रदेश के वहां हुआ था बाइ